तो दोस्तों वीवो अपनी न्यू टेक्नोलॉजी पर काम कर रहा है। आपको ऐसा फ़ोन मिलेगा जिसमें कैमरा उड़ सकता है। दोस्तों ये स्मार्टफोन वीवो की तरफ से पेटेंट किया गया है। वीवो का world's first flying drone camera smartphone. Phone के ऊपर वाले हिस्से से पुप होकर बाहर निकलता है drone और आपकी फोटो और वीडियो बनाने में मदद करता है। तो सबसे पहले जान लेते हैं स्मार्टफोन के कुछ हाईलाइट पॉइंट के बारे में। तो यहाँ पर आपको मिलेगा 200 मेगापिक्सल का drone कैमरा, इससे आप 8 की रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। साथ ही में अल्ट्रा रेजोल्यूशन में फोटो और वीडियो भी कैप्चर कर सकते हैं। फोन में आपको सिक्स थाउजेंड एमएएच का बैटरी मिलेगा, साथ ही में वन ट्वेंटी वोट का फास्ट चार्जिंग मिलेगा। फोन में आपको सुपर एमोलेड टू के डिस्प्ले देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको क्वालकॉम की तरफ से एकदम लेटेस्ट प्रोसेसर मिलेगा जो कि स्नैपड्रैगन का सेवन एट्टी जी है, जो कि फाइव जी को सपोर्ट करता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे वीवो के world first flying drone camera smartphone के बारे में। तो दोस्तों ये वीडियो कॉन्सेप्ट एंड प्रिडिक्शन पर बेस्ड है, तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं स्मार्टफोन के कैमरा से। तो आपको बैक साइड पर 64 मेगापिक्सल का क्वाड रियर कैमरा मिलेगा, इससे आप 4K रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और साथ ही में बात करते हैं यहाँ पर drone कैमरे की। तो दोस्तों यहाँ पर आपको drone कैमरा मिलेगा जो कि फोन के ऊपर वाले हिस्से से पुप होकर बाहर निकलता है drone और आपकी फोटो और वीडियो बनाने में मदद करता है। इसमें दोस्तों आपको I R sensor देखने को मिलते हैं दोनों तरफ, जिसकी मदद से आपको जो drone है वो पूरी तरह से सेफ एंड सिक्योर रहेगा। साथ ही में आपको इस drone में 200 मेगापिक्सल का drone कैमरा मिलता है, इससे आप 8K रिकॉर्डिंग कर सकते हो। साथ ही में अल्ट्रा रेजोल्यूशन में फोटो और वीडियो भी कैप्चर कर सकते हो। बात करते हैं फ्रंट कैमरे की, तो यहाँ पर आपको 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलता है, इससे आप 100p पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। और अब बात कर लेते हैं स्मार्टफोन के ओएस एंड परफॉर्मेंस की। तो उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर आपको क्वालकॉम की तरफ से स्नैपड्रैगन का सेवन एट्टी जी मिलता है जो कि फाइव जी को सपोर्ट करता है। बात करते हैं ग्राफिक कार्ड की, तो एड्रीनो का सिक्स फोर्टी दिया गया है। तो यहाँ पर आप हाई ग्राफिक्स वाले गेम को बिना लेग और स्लो डाउन की स्मूथनेस पर खेल पाएंगे। बात करते हैं रैम वेरिएंट की, तो दो रैम वेरिएंट में अवेलेबल है, टेन जी बी और ट्वेल्व जी बी के ऑप्शन के साथ। फोन में आपको एक्सटेंड रैम का ऑप्शन दिया गया है। साथ ही में आपको वीवो की तरफ से फन टच ओएस देखने को मिल जाता है जो कि लेटेस्ट है, और यहाँ पर आपको डेडिकेटेड स्लॉट का सपोर्ट भी दिया गया है। और अब बात कर लेते हैं स्मार्टफोन के डिस्प्ले की, तो यहाँ पर आपको 6.7 इंच का full H D plus E three AMOLED two K display देखने को मिलता है। साथ ही में आपको 120 हर्ट्ज का हाई रिफ्रेश का सपोर्ट दिया गया है फोन में, और साथ में फोन में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर का सपोर्ट भी दिया गया है। बात करते हैं बैटरी लाइफ की, तो यहाँ पर आपको फोन के अंदर सिक्स थाउजेंड एमएएच की बैटरी मिलती है, वन ट्वेंटी वोट का फास्ट चार्जिंग मिलता है और उसी के साथ type C port, mic, three point five audio jack and stereo speaker and Dolby का सपोर्ट भी मिल जाता है। बात करते हैं डिज़ाइन की, तो यहाँ पर आपको जो फ़ोन का डिज़ाइन है वो वीवो के एक्स सेवेंटी ऐसा देखने को मिलता है जो सीरीज़ है। या बैक साइड पर आपको क्वाड रियर कैमरा मिलता है और उसी के साथ रियल फेस का सपोर्ट है और नीचे की तरफ आपको वीवो का ब्रांडिंग देखने को मिल जाता है। बात कर लेते हैं स्मार्टफोन की प्राइसिंग की, तो सत्तर हज़ार से पचासी हज़ार का इसका प्राइस होगा। बात करते हैं लॉन्च डेट की, तो दोस्तों इसका जो लॉन्च डेट है मैं आपको बता दूं, ये जो वीडियो है वो कॉन्सेप्ट एंड प्रिडिक्शन पर है। लॉन्च डेट इसका सामने नहीं आया है ऑफिशियल जो रूप से, अगर जब भी आता है तो मैं इसका इन्फॉर्मेशन आप तक जरूर पहुंचाऊंगा। तो दोस्तों आप कमेंट करें आपको कैसी लगी वीडियो, कमेंट में जानना चाहेंगे। वीडियो अच्छे लगने पर लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा ज़्यादा व्हाट्सएप फेसबुक पर शेयर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम दोस्तों।